शांती समीती की बैठक में थाना प्रभारे ने पिजली के डबल कनेक्शन की समस्या के लिए बताया समाधान डंड़ाई से दीपक कुमार की रिपोर्ट जीला गढ़वा प्रखन डंड़ाई होली एवंशोबे बरात को लेकर थाना परिसर में मंगलवार को शांती समीती की बैठक की गई बैठक के दौरान थाना प्रभारे सुनिल कुमार पटेल ने कहा कि इस्तेवहार में सभी लोग कुरोना महमारी को देखते हुए अपने सुरक्षा स्वैम करें और लोगों में समाजिक दूरी बना कर रखें तथा भीड अधिक से अधिक ना लगाएं क्योंकि यह एक बहुत ही खातक बिमारी है जो वाइरस के द्वारा एक दूसरे में संक्रमन से फैलता है आपस में अपना भाई चारा का संबंध बनाते हुए इस तेवहार को हिंदू एवं मुश्लिम मिलकर अच्छी तरह से मनाएं तथा बिजली की समस्याओं के बारे में कहा कि एक ही व्यक्ति के नाम पर बिजली का दो कनेक्शन या अधिक कनेक्शन हो गया होगा तो वे इसकी सूचना अविलम थाने में दें एवं इसकी कागजाद थाने में जमा करें इसका समधान किया जाएगा क्योंकि इससे काफी बिजली उभुकताओं को परिशानी हो रही है वहीं इस कारकरम के दोरान समा सेवी सहरारो मुख्यापती पंकजविस्वकर्वा ने बिजली की समस्या से अवगत कराते हुए कहा कि हमारे छेतर में सभी करीब किसान एवं मजदूर है जब पहली बार बिजली कनेक्शन किया जा रहा था तो लोगों ने अपना अधार काट दे कर कनेक्शन करा लिया लेकिन अभी तक उनके घर में बल्ब नहीं जले है उनके छेतर में बिजली के तारपोल भी नहीं है और उन व्यक्तियों के नाम पर दसजार से बीसजार तक का बिजली बिल आ गया है यहां के अधिक से लोग मजदूरी कर अपनी चीवी का किसी प्रकार चला रहे हैं इस स्थिती में लोगों के पास अपना जमीन बेज कर बिजली बिल भरने के अलावा कोई और विकल्प नहीं है ऐसी स्थिती में लोग काफी परिसान हैं इसका निवारन अवश्य होना चाहिए अशोक प्रशाद लाल मुहम्मद अंसारी, पदरुदिन अंसारी, हारुन अंसारी, अक्षैराम, कनहया प्रजापती, घुरन बिगन बैठा, सहीत काफी लोग सामिल थें आप सभी गड़वा चीला वासियों को गड़वा त्रिष्टी की तरफ से होली की अग्रिम सुब कामनाएं होली के सुब होसर पर गड़वा त्रिष्टी लेकर आया है सुनहरा मौका, तो देर किस बात की, गाना गाई है और जीती इनाम भेजने की दिधी 10 मार्श से 25 मार्श तक एवों परिराम एक अप्रेल को कड़वा त्रिष्टी यूट्यूब चैनल पर खोशित किये जाएंगे आप हमें अपना गाना हमारे वाट्सअप नंबर पर भेजें, थन्यवाद